अब आपनेольшी के लिए जो मेठा मेठा पाने अब हुता है ना उसके लिए क्या लगने वाला इमें पहले बताने वाली हों मिठा पानी कैसे बनाते है उसके लिए यहाँ पर मैंने दस बाराई ऑपर खजो लिये थे उनको अची के दो लिए और बाद में जो बीज होता है न जल लिए के आवला बीज मैं बीज मैंने लिए को लित तीनों चीजर वहां अपने है जक्छी जिनाً कसर Moscow imposed और ऊक्भी मेंने निक्काल देया लिए और उसे अपने वेहां यहां पर बड़ा बाव यहां पर गुड़ लिया है यह तीनों चीज़े हम अपने हिसाब से डाल सकते पर मेजर्मेंट लिया है ना वह सही है इस प्रकार चेगर बनाएंगे न हम तो मेठा पानी बहुत ही पेश्टी लगता है अब यहां पर मैंने पतेले लिये उसमें हमें एकिर करके सबी चीज़े इसमें डाल देने अगर्णी डाल देने उसके बाहर यहां पर गोड़ला देए जो पाने ना हम बाहर पाने कुरी खते ना फूर उसी प्रकार से इसका टेस हमें आता है खजूर डालना ना नहीं भूलना है खजूर डालने से क्या होता है पाने का टेस वह पाने भूध गाड़ा भी हो जाता है और टेस्ट हुआ अच्छा आता है इसके लिए खजूर दालना है अभी यहां पर akkor वांग ग्लास में पर पाने डाँ ग्रिए आभ में अभी इसको अच्छे से ऊबाल आ चुका है अभी इसको पाच मेद्व बरावर से हो चुके अभी गयास में बन करें अपर यहांपर आदे घंटे के लिए मैं इसको धक कर दूंगी देखे दोस्तों अभी आदा घंटा इसको हो इस प्रकासे इसको अच्छे से स्मैश कर लेंगे इसका हमें इमली का भी और खुजूर का भी बीज निकाल लिया इसके लिए जादा प्रॉब्लम है आपर नहीं होगा तो अच्छे से इसको पहले स्मैश कर लेंगे दो मिने इसके बाद या पर मने एक पतेला लिया है उसमें वाली चलने रख रहे हो आपके पास जो चलने हो आप यूश कर सकते हो और उसके पाद इसमें में उसको डाल दोगी पूरा इस प्रकासे पूरा पाने इसका निकल लेना है इस प्रकासे पूरा प्रकास परके पूरा इसका जो पाने है पूरे से वह निकल लेना है अच्छे से अब यह जो हमारा बन चुका है इसको मिक्सी में एकदल बारिक ऐसा प्रेसिस का बना लेंगे इसमें अभी एक भी बीज नहीं है इमली की भी नहीं और हजोर की भी नहीं इसके लिए मिक्सर में अभी इसको प्राप्लिम नहीं होगा पर लेखें पाने निकल चुका है और इसको अभी मिक्सी में खुल बारिक होने तक इसको फीस सूंगे अभी इहाँ पर देखें दोस्तों पूरा मैं ने यहाँ पर बारिक मिक्सी में कर लिया है इसको भी चांड लेंगे हम आप अब इसको भी अच्छी से इसको इस प्रका से जो इसमें बारिक पर रेश्यों होते हैं इंगली का वह इसमें निकल जाएंगे और जो बारिक पर पेस हुआ अच्छी से वह बरतन में भी चला जाएगा बराबर से इसमें भी थोड़ा से तो मेट्सी के बरत्म को लगा था ना थोड़ा सा पानी डाल के और में अच्छी से इसको कर लोंगे अच्छी से कर दोश्तों अभी इसमें बचाए इसमें थोड़ा सा जो कुछ होता है इंगली का थोड़ा सा रेश्यों होता है या थोटा बड़ा एसा कुछ गंदगी होता है वह इसमें अभी बचाए बस इसको भी जाने देंगे देखिए दोस्तों इस प्रतार से यह पानी बन चुका इसमें अभी क्या-क्या डालना है मैं बताती हो इसमें सबसे पेले आधा ग्लास पान डालना है जाद गाड़ा भी नहीं उना छहिए और जाद पानी पानी भी नहीं नहीं चरिए और थोड़ा सबसे लिपकर सहे खर अँ अब आपके सबसे कर सकते हो अब इस्वे में थोड़ा सा हींग डाल देए ओप्षिनलेस में डालते हूं इसके लिए डाल देए आदान साल यहाँ पर नमक डाल देए हाफस हुन हाप बैर लाल में इस पाउडर ढाल देए और यहाँ पर मनें पाने कुरी का एवरेस का पाने कुरी मसाला लियाए लिए इस तीखे पाने में में हम लोग डालेंगा और इसमें फ्लाद अच्चों आइं लिए नहीं भिए हो पाण इसको उबालने की जोरूरत नहीं है एसाई बहुत ही डेटी लगता है आप एसे एक बार अगर बनागर देखेंगे ना आपके बहुत पतन आएगा एक डंप यम्मे असाई बन चुका है भी पाणी देखकर ही लग रहा है कि और अभी पाणीपुरी खाले लग रहा है ना यम क्या होता है उसका स्वात पूरा पुदिना का हमें मिल जाता है इसके लिए मैंने इसको अच्छे से दो लिया है पुदिना और धनिया मैंने दोनों सेम मात्रा में लिया है कोई लोग क्या करते है पुदिना धनिया ज्यादा लेते और पुदिना कम लेते पर मैं दोनों को स सबसे कम ज़्यादा कर सकते हूं अभी आपर हमें मिक्सी प्राइग बाउल ले लिए हैं इसमें उदेन अभी डालना है हरा धनिया डालना है अभी यही पर अदव डाल रहे हूं जो साथ आठमने हरी मेल्स लेती है उसको डाल रहे हैं इस निम्बू की मैंने बीज निकाल लिए है इस जूस को भी इसमें अधर प्राइब का जोस में डाल जए हो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो पर अगर एक निम्बू डालेगे ना तो बहुत ही उसका पाने पुड़ी के पाने का स्वात्ती के बाने का बहुत ही अच्छा आता है और इसमें अभी स्वादानुसार में नमक डाले अब इसको एकदम बारिक असा पीच लेना है अगर देखे दोस्तों जो अच्छे पेस बनकर में अब इसको अब बाउल में डाले एगई और इसमें में अभी एक लीटर पाने डालने वाले हूं इतना करण इसको अच्छा है एक डम ग्रीन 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 इसमें जो डालना है अभी दिखातियों में क्या क्या डालना है हमें इसमें अभी यहां पर मैंने एवरेस्ट का पानीकुरी मसाला लिया है उसको में दो स्पून है यहां पर डाल रही हूं इसमें अभी थोड़ा सा पहले हमने डाला था इसमें नमक डाला था पर अभी और पानीकुरी का मसाला आप कुन सा भी यूज कर सकते हो पर मैंने यहां पर एवरेस्ट का पानीकुरी मसाला लिया है इसका पानीकुरी मसाला हमेशा मैं यूज करके इसके लिए अभी भी उसको मैंने यूज किया है उसका टेस्ट काखी अच्छ होता है तो साम बाहर खाते ना कुल वेसे यह बन जाता है पानी देख लिजे कि इतना प्यारा लग रहा है ज्यादा गाड़ा भी नहीं है पानीकुरी का तिखा पानी हमारा अभी बनकर रेड़ी हो चुका है मैंने जो मीठा पानी हमने बनाया था उसको में फ्रीज में रख दिया है अभी इसको भी मैं फ्रीज में थोड़े गिर के लिए रख दूँगे थंड़ा थंड़ा पानी पानीकुरी का बहुत ही प्यार यह देखें दूस्तों मैंने अभी दोनों पाणी ओको मैंने आधा-धा घंटा फ्रीज में रख दिया था अभी बहुतित चील्ड इसा थंटा-थंडा पाणी दोनों का हो चुका है देख लेचे दम अच्छे से बन चुका है पाणी अब इसमें मैं थोड़ा सा बूंदी डाल रहे हो इतना प्यारा लग रहा है ना पाणी पूरी बनाने का भी वीडियो डालने वाले हो जल्दी यह देखिए दोस्तों हमारा पाणी पूरी के लिए जो तिक्खा और मिठा पाणी लगता है वो बनकर रेडिय उच्चुका है आप एक बार इस पानी को जरूर घर पर बना कर देखिए मैंने थोड़ा सा अलग प्रकास से बनाया है तो एक बार इसको बना कर देखिए और मुझे कमेंट करकर बताए कि कैस से बनाया आपको अगर मेरा इस वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेर और सब्स्ट्रेब कीजे धन्यवाद